वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं डॉक्टर हरिवंशराय बच्चन की एक बहुत ही मशहूर लोकप्रिय कविता, मैं हूँ उनके साथ खड़ी। इस कविता से कवि हरिवंशराय बच्चन जी हमारे समाज के नेताओं को, प्रशासकों को यह संदेश देना चाहते हैं कि उन्हें अपने आप के अंदर आत्मसम्मान की भावना जगानी चाहिए। उन्हें न्याय के लिए, अपने अधिकार के लिए और अपने आत्मसम्मान के लिए आगे बढ़कर चलना चाहिए, तभी सारी जनता भी उनके पीछे पीछे चली आएगी। तो आइए सबसे पहले हम लोग डॉक्टर हरिवंशराय बच्चन के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन प्राप्त कर लें। डॉक्टर हरिवंशराय बच्चन का जन्म 27 नवंबर 1907 ईस्वी को प्रयागराज, उत्तर प्रदेश में हुआ था और उनकी मृत्यु 18 जनवरी 2003 को मुंबई में हुई। इनकी प्रसिद्ध रचनाओं में मधुशाला एक प्रमुख रचना है, जो कि एक बहुत ही लोकप्रिय काव्य है, काव्य संग्रह है। और इनके सुपुत्र श्री अमिताभ बच्चन जी Hindi फिल्म इंडस्ट्री के एक बहुत ही लोकप्रिय अभिनेता हैं, जिन्हें सदी का महानायक भी कहा जाता है। तो आइए शुरू करते हैं ये मोटिवेशनल कविता, मैं हूँ उनके साथ खड़ी। मैं हूँ उनके साथ खड़ी, जो सीधी रखते अपनी रीढ़, कभी नहीं जो तज सकते हैं अपना न्यायोचित अधिकार, कभी नहीं जो सह सकते हैं शीश नवाकर अत्याचार। एक अकेले हो या उनके साथ खड़ी हो भारी भीड़, मैं हूँ उनके साथ खड़ी, जो सीधी रखते अपनी रीढ़। निर्भय होकर घोषित करते जो अपने उद्गार विचार, जिनकी जिह्वा पर होता है उनके अंतर का अंगार। नहीं जिन्हें चुप कर सकती है आताताइयों की शमशीर, मैं हूँ उनके साथ खड़ी, जो सीधी रखते अपनी रीढ़। नहीं झुका करते जो दुनिया से करने को समझौता, ऊंचे से ऊंचे सपनों को देते रहते जो न्योता। दूर देखती जिनकी पैनी आंख भविष्यत का तमचीर, मैं हूँ उनके साथ खड़ी, जो सीधी रखते अपनी रीढ़।
जो चलते अपने छप्पर के ऊपर लुका धर कर, हार जीत का सौदा करते जो प्राणों की बाजी पर। कूद उदधि में नहीं पलट कर जो फिर ताका करते तीर, मैं हूँ उनके साथ खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीढ़। तुम हो कौन कहो तो मुझसे, सही गलत पथ लो तो जान। सोच सोच कर पूछ पूछ कर बोलो कब चलता तूफान। सतपथ है वह जिस पर अपनी छाती ताने जाते वीर, मैं हूँ उनके साथ खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीढ़। जो अपने कंधों से पर्वत से बढ़कर टक्कर लेते हैं, पथ की बाधाओं को जिनके पांव चुनौती देते हैं। जिनको बांध नहीं सकती है लोहे की बेड़ी जंजीर, मैं हूँ उनके साथ खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीढ़। जिनको यह अवकाश नहीं है देखे कब तारे अनुकूल, जिनको यह परवाह नहीं है कब तक भद्रा कब दिग्शूल। जिनके हाथों की चाबुक से चलती है उनकी तकदीर, मैं हूँ उनके साथ खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीढ़। तो बच्चों, इस प्रकार इस कविता के माध्यम से कवि हरिवंशराय बच्चन हमें यह समझाना चाहते हैं कि जिस तरह से हमारे गांधी जी जैसे महान नेता हुए, जिन्होंने अकेले ही न्याय, ईमानदारी और सच्चाई के पथ पर आगे कदम बढ़ाया और उनकी इस कोशिश को धीरे धीरे सभी जनता ने स्वीकार किया और उनका साथ दिया। उसी प्रकार आजकल के नेताओं को, प्रशासकों को, लीडरों को भी अपने अंदर वही आत्मसम्मान जगाना है जो किसी भी प्रकार के विघ्न बाधाओं से नहीं डरे, जो हमेशा न्याय और अपने अधिकार की रक्षा करने के लिए शीश उठाकर यानी सिर उठाकर आगे ही बढ़ते रहे। वो ये नहीं देखे कि उनका साथ कौन दे रहा है, कौन नहीं दे रहा है, और वो निर्भय होकर अपने कर्म पथ पर, सच्चाई के मार्ग पर चलते रहे। वो किसी भी अत्याचारी और दुराचारियों से न डरे, न किसी से समझौता करे, बल्कि अपनी उज्जवल भविष्य के लिए निरंतर अंधकार के रास्ते को पार करते हुए अपनी सीना तान कर अपने रास्ते पे अपने प्राणों की बाजी लगाते हुए आगे बढ़ते रहे। वह पलटकर यह नहीं देखे कि उनके रास्ते में कितनी बाधाएं हैं या कितने मुसीबतें हैं, कितनी मुसीबतें हैं, वो सदा आगे बढ़ते रहे और कौन उनके पीछे आ रहा है, कौन नहीं आ रहा है, वह कौन है, वो उनके साथ कितना दूर चलेगा, नहीं चलेगा, इन सब बातों पर वो विचार नहीं करे, बल्कि वो अपने राह पर आगे बढ़ता रहे और आने वाली हर बाधाओं को, हर चुनौतियों को स्वीकार करे, ताकि उनके पैर कोई भी बेड़िया, कोई भी जंजीर नहीं रोक सके। वह यह भी नहीं देखे कि उनका समय अभी कैसा चल रहा है, यानी कि ग्रह गोचर की चिंता वह न करे कि आज कौन सा दिन है या कौन सा मुहूर्त है या कौन सा, कौन सी तिथि है। इन सब बातों पर विचार किए बगैर वे अपने राह पर आगे बढ़ते रहें, तभी जाकर एक दिन वो अपने साथ सारी जनता को पाएंगे। अगर इन सब बातों पर हमारे आज के नेता लोग अमल करें तो उनके साथ सारी जनता खड़ी होगी। यही बात हमें डॉक्टर हरिवंशराय बच्चन अपने इस सुंदर कविता के द्वारा समझाना चाहते हैं, क्योंकि आजकल जो हमारे देश के नेता लोग हैं, उनकी जो है, उनका चरित्र जो है वो धीरे-धीरे बहुत गिरता जा रहा है। वो खुद ही भ्रष्टाचार में लिप्त हो रहे हैं और जनता की फिक्र उन्हें नहीं है। इसलिए कवि इन, इस कविता के माध्यम से उनके अंदर आत्मविश्वास जगाने का प्रयास कर रहे हैं और उन्हें सही राह पर चलने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। तो उम्मीद है यह कविता आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। अगर यह कविता आपको अच्छी लगी है तो फिर इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दें, इसे अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे फटाफट सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि और भी इसी तरह की अच्छी-अच्छी कविताएं आपको सुनने को मिले और आपका कोर्स कंप्लीट हो सके। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।